तो दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से RMS LIVELEARNING में और मैं हूं रमेश सिंह। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप messenger पर दूसरा अकाउंट कैसे क्रिएट कर सकते हैं। Facebook messenger पर आप इजीली मल्टीपल अकाउंट्स क्रिएट कर सकते हैं और उनमें वन बाय वन करके स्विच हो सकते हैं और एक से ज़्यादा आईडी का आप messenger पर यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए आपको क्या करना है, कैसे आप Facebook messenger पर अपनी सेकेंड आईडी क्रिएट कर सकते हैं, आइए वन बाय वन करके इस वीडियो में जानते हैं। तो दोस्तों, Facebook messenger पर दूसरी आईडी क्रिएट करने के लिए आपको messenger ओपन करके बॉटम राइट कॉर्नर में अपनी प्रोफाइल फोटो पर क्लिक करना है, जिसके बाद messenger की सभी अलग-अलग सेटिंग्स आपके सामने आ जाएंगी। तो गाइस, यहाँ पर आपको स्क्रॉल करके थोड़ा सा नीचे की तरफ आना है और स्विच अकाउंट के इस ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिसके बाद नेक्स्ट इंटरफेस में आप अपना प्रोफाइल नेम देख सकते हैं। प्रोफाइल नेम के जस्ट नीचे ऐड अकाउंट ऑप्शन पर क्लिक करके आप अपने दूसरे messenger अकाउंट में स्विच हो सकते हैं, अगर आपने पहले से ही सेकंड आईडी क्रिएट की हुई है। अगर नहीं की है तो यहाँ पर आपको क्रिएट न्यू अकाउंट ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिसके बाद नेक्स्ट इंटरफेस में फेसबुक पर अकाउंट क्रिएट करने का ऑप्शन आएगा। तो गाइस, यहाँ पर आपको फर्स्ट नेम और लास्ट नेम एंटर करना है। जिस नेम से आप messenger पर दूसरा अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं वो नाम आपको यहाँ पर एंटर करना है और नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद डेट ऑफ बर्थ एंटर करने का ऑप्शन आएगा। तो गाइस, यहाँ पर आपको अपनी सेकंड messenger आईडी के लिए डेट ऑफ बर्थ एंटर करना है और डेट ऑफ बर्थ एंटर करने के बाद नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद फ़ोन नंबर एंटर करने का ऑप्शन आएगा। तो गाइस, यहाँ पर आपको अपना टेन डिजिट्स का मोबाइल नंबर एंटर करना है। अगर मोबाइल नंबर से अकाउंट नहीं बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर sign up using email address option पर क्लिक करके अपनी ईमेल आईडी के थ्रू अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। अदरवाइज मोबाइल नंबर एंटर करके नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करें और नेक्स्ट इंटरफेस में अपना जेंडर सेलेक्ट करके नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। इसके बाद पासवर्ड क्रिएट करने का ऑप्शन आपके सामने आएगा। तो गाइज, यहाँ पर आपको अपनी सेकंड messenger आईडी के लिए कोई स्ट्रॉन्ग पासवर्ड क्रिएट करना है और साइन अप ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, जिसके बाद messenger पर आपकी सेकंड आईडी क्रिएट हो जाएगी। अब आपको ऐड अकाउंट ऑप्शन पर क्लिक करना है और नेक्स्ट इंटरफेस में अपना फ़ोन नंबर या ईमेल आईडी जिससे भी आपने सेकंड आईडी क्रिएट की है उसे एंटर करना है और उसके बाद अपना पासवर्ड एंटर करके लॉगिन ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही कुछ ही देर में आपका सेकंड messenger अकाउंट लॉगिन हो जाएगा। अब आप अपनी सेकंड messenger आईडी को यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर बॉटम राइट कॉर्नर में आप सेटिंग्स ऑप्शन पर क्लिक करके कभी भी अपनी फर्स्ट messenger आईडी में स्विच हो सकते हैं और वापस सेकंड आईडी को सिलेक्ट करके उसका यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से फ्रेंड्स, messenger पर आप इजीली मल्टीपल अकाउंट्स को क्रिएट कर सकते हैं। क्रिएट करने के बाद एक से दूसरे अकाउंट में स्विच हो सकते हैं, उनका यूज़ कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में किसी न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।